हेलो दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे पूर्ण घन संख्या का घनमूल निकालने का नियम। पूर्ण घन संख्या का घनमूल निकालने का नियम, Cube Root. जैसे तेरह सौ इकतीस है, ऐसा रहे या तेरह सौ इकतीस पर पावर एक बटे तीन रहे, या कहे कि तेरह सौ इकतीस का घनमूल ज्ञात करें, तो तीनों का मतलब एक ही हुआ। अब देखिए, इसके लिए कुछ नहीं करना, कुछ भी याद नहीं रखना पड़ेगा। इकाई अंक एक से लेकर नौ तक का, एक से नौ तक का घन तो सबको याद है, एक से लेकर नौ तक घन सबको याद है, इसको याद करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो सबसे पहले दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे। तीन अंक छटने के बाद अंतिम अंक जो होगा इसका क्यूब करेंगे। अंतिम अंक का क्यूब करेंगे तो एक ही होगा, और इस तो इसका अंतिम अंक एक हुआ, और ये जो बचा किसके घन के करीब बचा, एक का, यानी ये ग्यारह का घनमूल, तेरह सौ इकतीस का घनमूल ग्यारह है, यानी इसका घनमूल क्या होगा, ग्यारह। उसी प्रकार देखिए, सबसे पहले दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे। अब अंतिम अंक जो होगा इसका क्यूब करेंगे। अंतिम अंक क्या क्या हो सकता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ तक ही हो सकता है, जीरो से लेकर नौ तक। तो जीरो से लेकर नौ तक किसी भी संख्या का घन करना तो आसान है। तो और उसका जो अंतिम अंक होगा, अंतिम अंक का क्यूब करेंगे और उसका अंतिम अंक लिखेंगे। तो नौ का क्यूब हो जाएगा सात सौ, नौ का क्यूब करेंगे सात सौ उनतीस, तो इसका अंतिम अंक क्या हो जाएगा, नौ। और अब जो बचाई किसके घन के करीब है, तो ये जो है एक के घन के करीब है, दो का घन जो हो जाएगा आठ। ये छः हज़ार आठ सौ उनसठ का जो है घनमूल क्या होगा, उन्नीस होगा। अब ये देखिए, दाएं तरफ से तीन अंक छटनी करेंगे तो <clears throat> अंतिम अंक का क्यूब करेंगे तो जीरो का क्यूब जीरो ही होगा, तो जीरो का क्यूब तो जीरो ही होगा, जीरो लिख देंगे। अंतिम अंक का क्यूब करके अंतिम अंक लिखेंगे, अंतिम अंक का क्यूब करके उसका अंतिम अंक लिखेंगे, और जो बचा वो किसके घन के करीब है, दो का, तो दो लिख देंगे। दो के करीब क्या, दो का ही घन है। अब इसको देखिए, दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे, इसका अंतिम अंक है आठ, आठ का क्यूब करेंगे पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह का अंतिम अंक क्या हो जाएगा, दो। और ये किसके घन के करीब है, सत सत्ताईस तीन का, चार का तो चौंसठ हो जाएगा, तीन का, यानी इसका आंसर हो जाएगा बत्तीस, यानी कि बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ का घनमूल क्या होगा, बत्तीस। तो क्या करना है, अंतिम अंक का क्यूब करेंगे, सबसे पहले दायां तरफ से तीन अंक का छंटनी करेंगे और उसका जो अंतिम अंक होगा उसका क्यूब करेंगे। क्यूब करने के बाद जो अंतिम अंक होगा उसका वही लिख देंगे, और जो लास्ट में जो बचेगा देखेंगे किसके घन के करीब है। जैसे अब इसको देखिए, दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी किए, अंतिम अंक दो है तो दो का क्यूब करेंगे तो क्या होगा, आठ, तो आठ का तो अंतिम अंक अकेला ही आठ ही होगा। अब ये जो बचा एक सौ दस, इस किसके घन के करीब है, पाँच का तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, चार का, यानी आंसर हो जाएगा अड़तालीस। यानी ये जो है आ, ये जो है इसका घनमूल क्या होगा, अड़तालीस होगा। पूरी संख्या का घनमूल क्या होगा, अड़तालीस होगा, यानी एक लाख दस हज़ार पाँच सौ बिरानवे का घनमूल हो जाएगा अड़तालीस।
दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे और इसके बाद अंतिम अंक जो है दो है, दो का अंतिम अंक, दो का क्यूब करेंगे क्या होगा, आठ होगा, तो अंतिम अंक क्या होगा, आठ ही होगा। अब ये जो बचा किसके घन के करीब है, एक का, दो का तो आठ हो जाएगा, यानी अठारह का ये घनमूल है, सॉरी पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस का घनमूल क्या होगा, अठारह। उसी प्रकार इसमें भी दाएँ तरफ से दो अंक का छटनी, तीन अंक का छटनी करेंगे, दाएँ तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे और इसका जो अंतिम अंक होगा इसका क्यूब करेंगे, पाँच आठ का क्यूब कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह का अंतिम अंक क्या होगा, दो। अब ये दस जो है किसके घन के करीब है, दो का, तीन का तो सत्ताईस हो जाएगा, तो यानी ये बाईस का घनमूल है। उसी प्रकार इसको देखिए, दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे और इसका अंतिम अंक क्या है, चार, चार का क्यूब करेंगे तो चौंसठ, चौंसठ का अंतिम अंक क्या, चार। अब ये किसके घन के करीब है, दो का, तीन का तो हो जाएगा सत्ताईस। उसी प्रकार इसको भी देखिए, दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे, अंतिम अंक तीन है, तीन का क्यूब करेंगे क्या हो जाएगा, सत्ताईस, सत्ताईस का अंतिम अंक सात होगा और ये जो बचा किसके घन के करीब बचा, दो का तो आठ होगा, तीन का सत्ताईस हो जाएगा तो दो का, तो यानी सत्ताईस का ये, ये नौ उन्नीस हज़ार छः सौ तिरासी का घनमूल क्या होगा, सत्ताईस होगा। ये आपको बनाना है, ये आपको बनाना है। तो क्या रूल है कि सबसे पहले दाएं तरफ से तीन अंक का छटनी करेंगे और उसका जो अंतिम अंक होगा उसका क्यूब करेंगे, क्यूब करने के बाद जो लास्ट अंक आएगा उसका उसको लिखेंगे और इधर जो किसके घन के करीब है उसको लिखेंगे, बस यही रूल है।